कोरोना संकट के बीच आज पहली बार कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी अपने तमाम विपक्षी दलों के साथ आज वर्तमान जो देश के हालात हैं उस पर चर्चा करेगी। ऐसा माना जा रहा है कि 25 विपक्षी दल के जो नेता हैं वह सोनिया गांधी के इस चर्चा में शामिल होंगे। सबसे बड़ी बात है कि अगर Bihar की बात करें तो नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव के अलावा उपेंद्र कुशवाहा और जीतन राम मांझी भी इस चर्चा में शामिल होंगे। इस वक्त हमारे साथ RJD के नेता शक्ति यादव हैं। सर, ये बताइए कि किन-किन बातों की चर्चा होगी सोनिया गांधी से जब वह आज, अ, शाम करीब 3 बजे के आसपास उन, उनसे बैठक होने वाली है?
देखिए, देश में वैश्विक संक्रमण पूरी तौर पर अपनी चपेट में लिया। कई अपरिपक्व निर्णय के चलते देश में अप्रवासी लोग, विभिन्न प्रदेशों के अप्रवासी लोगों को कई संकट से गुजरना पड़ा। जैसे सरकार अगर पहले एक सप्ताह को मौका दे देती, एक सप्ताह का, सभी प्रवासी अपने अपने घर लौट आते, ये स्थितियां उत्पन्न नहीं होती। जो कई लोग कई राज्यों से आए, कई संक्रमित होकर के आए, और वहाँ की सरकार ने भी कोई व्यापक व्यवस्था नहीं की, और लॉकडाउन बिना किसी नोटबंदी की तरह लॉकडाउन का भी निर्णय लिया गया। तो एक सवाल भुखमरी का है, अर्थव्यवस्था बिल्कुल तार-तार है पहले ही से। कोरोना तो सामने आया ही गया, कोरोना के पहले ही देश की अर्थव्यवस्था पूरी तरह से चौपट थी। सभी लोग चाहते हैं कि देश को संक्रमण से मुक्त कराएं।
ये बताइए, चुनावी साल है तो Bihar में जो होने वाले हैं आगामी विधानसभा चुनाव, उसको लेकर भी चर्चाएं होगी?
स्वाभाविक तौर तक बैठक जब होती है तो हर जो बिंदु होते हैं उस पर बातें होती है। आने आने वाले कल Bihar में चुनाव है, क्यों वह अछूता नहीं हो सकता है। पर हमारा प्रायोरिटी अभी मजदूर जो भूखे मरने वाले हैं, अर्थव्यवस्था आज बिल्कुल खत्म हो चुका है, ये सारे चीजें हमारी प्रमुखता में है। नेता प्रतिपक्ष जिन बातों को आदरणीय तेजस्वी जी उठाते रहे हैं मीडिया के माध्यम से, आप लोगों के माध्यम से, वो बात धीरे-धीरे सब लोग स्वीकार कर रहे हैं। तो मेरा मानना है कि इस विषम परिस्थिति में जो प्रतिपक्ष का अपना जो दायित्व है, उन दायित्वों का निर्वहन देश हित में करेंगे।
निश्चित रूप से यह जो चर्चा है यह काफ़ी अहम है। अहम इसलिए भी क्योंकि एक कम्युनिकेशन गैप जो विपक्षी दलों के बीच हो गया था या बन गया था, उसे भी मिटाने की कोशिश हो गई होगी। तो निश्चित रूप से आज जो सोनिया गांधी के साथ सभी विपक्ष दलों के साथ जो बैठक है, जो चर्चा है, यह काफ़ी अहम इसलिए भी है क्योंकि Bihar में यह चुनावी साल है और 2 से 3 महीने के बाद चुनाव होने हैं। तो निश्चित रूप से चुनाव पर भी चर्चा होगी, ये भी चर्चा होगी कि चुनाव में मुद्दे कौन-कौन से रहेंगे। और निश्चित रूप से इस चर्चे के बाद एक लोगों में यानी राजनीतिक दलों में एक कोशिश यह भी होगी कि हम साथ-साथ हैं। कैमरामैन ऋषि के साथ सौरभ कुमार, पटना, न्यूज़ 24।